धनु राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों आप सभी को बता दें, आपका असली गद्दार का नाम आज बता कर रहूंगा, इसलिए गद्दार का पोल आज खोल कर रहूंगा। बस आप आज के इस वीडियो को अकेले में देखना दोस्तों, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको जो राज की बात बताने वाले हैं इसकी भनक किसी को भी नहीं रखना चाहिए। समय रहते हो जाएं सावधान, नहीं तो बहुत देर हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि दुश्मन आप सभी के जीवन में इतना खतरनाक है कि यह जहर से भी ज्यादा जहर अपने जीवन में लेकर घूमते हैं। यह एक विषैले नाग से काम नहीं है दोस्तों। समय रहते हो जाएं सावधान, नहीं तो यह कब डंक मार दे पता भी नहीं चलेगा। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखना। आज का यह वीडियो आप सभी की जीवन को बदल कर रख देगा और एक बड़ा मुसीबत से आपको बचाएगा। जी हां दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं वह सभी सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी 3 बार लिख दीजिएगा, जिससे माता रानी का सीधा आशीर्वाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपकी पूरे परिवार को प्राप्त होगा। जी हां दोस्तों, दोस्तों इस समय आपको यह एक व्यक्ति से बहुत ही सावधान रहने की आवश्यकता है, जिसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, नहीं तो आपके साथ जो व्यक्ति इस प्रकार छल करेगा कि प्यारे दोस्तों बस आप सोच भी नहीं पाएंगे। आपको यह व्यक्ति पूरी तरह से बर्बाद कर देना चाहता है। आपकी खुशियों पर की बहुत ही बुरी नजर रहती है। जी हां प्यारे दोस्तों, आपके जीवन में जब भी कोई भी गौरी खुशियां आती है, कोई भी बड़ी सफलता हाथ लगती है, तो यह व्यक्ति चेहरे पर तो बहुत ही खुश नजर आता है, लेकिन इस व्यक्ति का दिल पूरी तरह से जम जाता है। कौन है यह व्यक्ति, आखिर ऐसा क्यों करता है, इसके बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, यह व्यक्ति आपसे इतना ज्यादा जनता है कि दोस्त कई बार तो इन्होंने आपके कई सारे बने विनायक कर को बिगाड़ने का प्रयास किया है। जी हां प्यारे दोस्तों, और कभी कभार ही अपने प्रयासों में कामयाब भी हुआ है। और बस आप यही सोचते रह गए हैं कि आखिर ऐसा कैसे होगा। गया कुछ बातें ऐसी हैं जो आपने सिर्फ कुछ ही लोगों को बताई थीं, लेकिन वह बातें आपके जैसे पूरी जगह पर फैल गई थीं। प्यारे दोस्तों, आपके जीवन में जरूर ही कोई ऐसा व्यक्ति था जो कि आपके साथ बड़ा छल किया था और उसका चेहरा तो सामने आ गया था, लेकिन अब उन्हें के जैसा एक और व्यक्ति है आपके जीवन में जो आपको पूरी तरह से तबाह कर देना चाहता है। प्यारे दोस्तों, उस व्यक्ति का नाम भी आपको बताया जाएगा। जी हां प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि बस अब आपको सावधानी के साथ इन पांच से छह दिनों तक रहना होगा, नहीं तो आपका कोई बहुत बड़ा खुशी आपसे यह व्यक्ति छीन ले जाएगा, क्योंकि आपकी खुशियां इस व्यक्ति को फूटी आंख भी नहीं भाती है। ऐसे में आप अपने जीवन में बहुत ही ज्यादा और बहुत ही आगे बढ़ने वाले हैं, बहुत ही खुश होने वाले हैं, जिसके वजह से इस व्यक्ति का अभी से ही आपके ऊपर पूरा नजर है। प्यारे दोस्तों, यहां तक कि यह व्यक्ति आपके घर परिवार के ऊपर भी नजर बनाए रखता है कि आपके घर परिवार में क्या होता है और आपके घर परिवार में क्या चल रहा है। इस चीज के भी उन्हें हमेशा चिंता लगी रहती है। हालांकि उन्हें अपने घर की चिंता नहीं, बल्कि वे आपके घर परिवार वालों की चिंता करते हैं कि आपके घर में क्या आया है, क्या जा रहा है, कौन सी बातें घरों में चल रहे हैं, जो कि आपसे बातें कर कर के पूछता ही रहता है। प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इस व्यक्ति के बारे में कौन है या व्यक्ति और किस तरह से ही आपके साथ गद्दारी कर सकता है, किन मामलों में या गद्दारी आपके साथ हो सकता है और इस व्यक्ति का नाम क्या होने वाला है। प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी मां भवानी मां काली के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को प्यारा से जदयू कर दें। साथ ही आप अपने सच्चे मन हृदय भावना के साथ कमेंट बॉक्स में जय महाकाली जय भवानी जरूर लिखिए। प्यारे दोस्तों, मां काली मां भवानी की कृपा से आपके जीवन की हर एक समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा। आप जो भी चाहेंगे हर एक इच्छा आपकी पूरी होगी। तो आप जिन लिखिए। प्यारे दोस्तों, आइए सबसे पहले जानते हैं किस व्यक्ति का नाम क्या होने वाला है और यह व्यक्ति आपके किन मामलों में गद्दारी कर सकता है और यह व्यक्ति को कैसे पहचान सकते हैं कि यही व्यक्ति है जो आपके साथ गद्दारी करेगा, क्योंकि एक ही नाम के दो व्यक्ति भी आपके जीवन में हो सकते हैं, लेकिन आप उन्हें पहचान ही कैसे, इसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। देखिए प्यारे दोस्तों, यह जो व्यक्ति है जब गद्दारी आपको होने वाला है वे है आपके बिजनेस के मामले में। जी हां प्यारे दोस्तों, आपके बिजनेस के मामलों में यह है कि बहुत बड़ा धोखा गद्दारी करने वाला है। प्यारे दोस्तों, पैसों के लेन देन के मामलों में इस समय आपके साथ कोई बड़ा धोखा हो सकता है। ऐसे में आपको बहुत ही सावधान रहना होगा। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, और जो लोग पार्टनरशिप में कोई काम करते हैं, फिर चाहे वे जमीन जायदाद से जुड़ा कोई काम हो या कोई व्यापार हो, यदि आप पार्टनरशिप में कोई कोई व्यापार करना भी चाहते हैं, साझेदारी में कोई काम करना चाहते हैं, तो अभी आप भूल कर भी ऐसे कदम मत बनाइए, क्योंकि इनमें आपके साथ बड़ा हानि हो सकता इस व्यक्ति के कारण।
जी हां प्यारे दोस्तों, और बता दें कि यदि आपके अड़ोस पड़ोस में भी कोई व्यक्ति आपको किसी लाभ के बारे में बताता है तो आप उनके बातों में बिल्कुल विश्वास मत करिएगा। जी हां प्यारे दोस्तों, और इस समय अपने किसी मित्र या किसी ऐसे करीबी पर विश्वास मत करिएगा जिसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं उस व्यक्ति का नाम, क्योंकि आप इतने भोले हैं कि जब आपसे कोई मीठी मीठी प्यार भरी बातें करता है तो आप उनकी भावनाओं में बह जाते हैं। आपको एहसास नहीं हो पाता कि यह व्यक्ति आपसे क्या चाहता है। आप बहुत ही दयालु किस्म के हैं, आप सबको अपना समझने लग जाते हैं। तो ऐसे में यदि आपके साथ कोई तीन नाम का व्यक्ति रहता है, जी हां प्यारे दोस्तों, तीन नाम का व्यक्ति यदि कोई आपके साथ रहता है तो ऐसे व्यक्ति से आप थोड़ा सावधान अवश्य रहे, क्योंकि यह व्यक्ति आपके जीवन में कोई बड़ा समस्या खड़ा कर सकता है। जो कहने के लिए तो वे आपका बहुत ही अपना है, सगा है, वे आपसे बहुत ही झूठी हमदर्दी दिखाता है। तो ऐसे में आपको तीन नाम वाले व्यक्ति से थोड़ा सावधान रहना है। यदि आप पी नाम वाले हैं तो फिर भी आपको अपने ही पीना वाले व्यक्ति से सावधान रहने की आवश्यकता है। संभव है कि यह व्यक्ति आपके साथ कोई बड़ा छलक जाए, आपके साथ कोई बड़ा धोखा कर जाए, जिसे देखकर अगर आपके पैरों तले जमीन खिसक सकती है, तो इस बात का बहुत ध्यान दें और ऐसे व्यक्ति से दूरी बनाए रखें जो आपके समय को यूं ही बर्बाद करते हैं। आपके पैसे को बर्बाद ना करें। इन लोगों पर आपका यह जो समय है वे आपके लिए नई उमंगों के साथ शुरू होने वाला है। आपके अच्छे विचार सोसाइटी में, आपके अड्डों पड़ोस में अच्छा और अलग पहचान बनाने में आपकी मदद करने वाले हैं। इस समय आपको बता दें कि यदि की बात को लेकर आप परेशान हैं, हैं तो आप किसी अपने व्यक्ति के साथ साझा कर सकते हैं। आपकी परेशानियां कुछ कम होने की आशंका है। प्यारे दोस्तों, इस समय आप अपने घर में फ्लोरल डेकोरेशन का भी काम करवा सकते हैं। यदि घर के निर्माण कार्य अभी तक अधूरे हैं तो आप उनका को दोबारा से शुरू करवा सकते हैं। यूं कहे तो आप अपने घर की साज सज्जा पर भी ध्यान देने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, इस दौरान बिजनेस में आपको या यदि आप कारोबारी हैं तो आपको कोई कॉन्ट्रैक्ट या कोई बड़ी डील आपको अच्छा धन लाभ करवाने वाली है। इस बातों का ध्यान रखें और किसी भी और को हाथों से ना जाने दें। इस समय आपके व्यवसाय में कोई बड़ी जिम्मेदारी आपको मिल सकती है, जिन्हें आपको अनदेखा करने से बचना होगा। साथ ही लापरवाही दिखाने से भी बचना होगा, नहीं तो इनमें आपको कोई नुकसान हुआ सकता है। प्यारे दोस्तों, इस समय आपको अपने मन को एकाग्र कर करके रखना होगा। इस दौरान आपका मन काफी गलत चीजों में भटक सकता है, इसलिए ध्यान दें। इस दौरान आप अपने जीवन की हर जिम्मेदारियों को बखूबी निभाने वाले हैं। जो नौकरी पेशा जातक हैं, उनके कारण से अधिकारी प्रसन्न रहेंगे और कहीं ना कहीं कुछ लोगों को उनके अधिकारियों से भी मदद मिल सकती है, जिसकी वजह से आपको अपने ऊपर बहुत ही ज्यादा गर्व महसूस होगा। इसमें किसी खास काम में आपको सफलता मिल सकती है।
आपके मन में नए नए विचार आएंगे, जिन विचारों पर चलकर आप अच्छा नाम कब आएंगे और कुछ बड़ा हासिल कर सकते हैं। यदि नौकरी पेशा है तो आपका किसी अचानक किसी प्रभावशाली व्यक्ति से मुलाकात हो सकता है, जहां पर आपको बातों को सोच समझकर करनी चाहिए, क्योंकि यहां पर आपको कुछ अच्छे लाभ मिल सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यदि आपने अपने नौकरी को छोड़कर नई नौकरी करने की प्लानिंग की है तो अचानक इस दौरान किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात हो सकता है जो आपको भविष्य में फायदा पहुंचा है। इसी काम में आप यदि मन लगाकर करेंगे तो सफलता अवश्य मिलेगी। बिजनेस ट्रिप के लिए आप कहीं बाहर जा सकते हैं। ऐसे में आप अपने सभी जरूरी कागजातों को और वस्तुओं को सावधानी से अपने पास रखें। जो लोग कुरियर का बिजनेस करते हैं, ऐसे कारोबारियों का यह समय काफी ज्यादा फलदायक साबित होने वाला है। प्यारे दोस्तों, इस दौरान आपको अपने दफ्तर में अपनी मेहनत और लगन को देखकर आपकी जो जूनियर और सीनियर हैं, वे आपसे बहुत कुछ नया सीखने वाले हैं। इस दौरान बिजनेस के क्षेत्र में आपको कहीं ना कहीं से बड़ा धन लाभ तो प्राप्त होगा, जिसकी वजह से आपके शत्रु पक्ष आज से कुछ दूरियां बनाकर रहने वाले हैं। जोड़ों लकड़ी के व्यापार से जुड़े हैं, उन लोगों को कोई बड़ा प्रोजेक्ट मिल सकता है। प्यारे दोस्तों, इस दो आपको बता दें कि या जो सुनने हैं, इन्हें समय में यदि कोई व्यक्ति आपसे नाराज है तो उनकी नाराजगी अब समाप्त होने वाली है। राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्रों से जुड़े लोगों का यह जो समय है, वे काफी ज्यादा लाभ देने वाला है। इस दौरान आपकी छवि में बड़ा ही सकारात्मक प्रभाव पड़ने वाला है। आपको कुछ ऐसे कारण मिलेंगे जिनका रहे होकर कर आप अच्छा नाम कमाएंगे। इस समय महिलाओं का भी यह समय काफी अच्छा रहेगा। जो महिला जॉब करती हैं, कहीं पर नौकरी करती हैं या फिर वर्क फ्रॉम होम करती हैं, उन्हें उनके कार्यों की सराहना की जाएगी और अपने घर वालों का भी आपको जमकर तारीफ सुनने को मिलेगा, जिसकी वजह से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा और आप काफी ज्यादा आत्मविश्वास बनेंगे। प्यारे दोस्तों, इस दौरान आपको बिजनेस के लिए कोई जरूरी मीटिंग अटेंड करनी पड़ सकती है। यदि आपने पिछले समय में किसी से धन उधार लिया था, आपके ऊपर कुछ पैसों का कर्ज था, आप उन कर्ज को उतारने में अब कामयाब होने वाले हैं। जी हां प्यारे दोस्तों, जिसकी वजह से आपके करियर से जुड़ी चिंताओं का अंत हो सकता है। इस समय आप कहीं भविष्य में घूमने फिरने जाने की योजना बनाते हुए नजर आने वाले हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, ध्यान दें कि आप इस समय पैसों के मामलों में लापरवाही ना दिखाएं। खर्चों को अपने काबू में रखें तो अच्छा रहेगा। आपका यह समय है इन समय में किस्मत का साथ मिलने से कई सारी परेशानियां खत्म हो सकती हैं। प्यारे दोस्तों, पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से देखा जाए तो पारिवारिक जीवन में यदि कोई परेशानियां हैं तो वह परेशानियां जल्दी समाप्त होने वाली है। हाउसवाइफ अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकती हैं। यदि आप चाहे तो प्यारे दोस्तों, घर परिवार में सुख शांति का अनुभव आपको प्राप्त होगा। घर में सभी लोग खुश रहेंगे। यदि कोई व्यक्ति घर से बाहर रहता है और इस समय घर पर आया था तो उनके जाने का अब समय आ सकता है। जी हां प्यारे दोस्तों, वे भी कुछ सुबह ने अब आप लोग को छोड़कर जाएंगे। इसकी वजह से घर का माहौल काफी भावुक भी नजर आएगा। जिन लोगों के घर परिवार ने बंटवारे की स्थिति बनी है, उनका जल्द ही इनसे जुड़ा कोई फैसला आपके पक्ष में आवश्यकता है। प्यारे दोस्तों, इस दौरान अचानक से आपको कोई ऐसा वैसी कोई ऐसा करीबी रिश्तेदार मिल सकता है जो आपसे कुछ प्यार भरी बातें करेगा और उनकी बातों को आप अपने दिमाग बनाए रखेंगे। इस समय लव लाइफ और संपत्तियों की बात की जाए तो जीवन साथी के साथ आप बहुत ही अच्छा समय बिताएंगे। आप अपने जीवन साथी को बहुत ही प्रेम करेंगे, उनके कार्यों की सराहना करेंगे। आपको यह अनुभव होगा कि आपने जिससे विवाह किया है वही आपके लिए सर्वश्रेष्ठ है। प्यारे दोस्तों, जो पुरुष गैर संबंध रखते हैं उन्हें सावधान होना होगा, क्योंकि आपको बता दें कि आपकी सच्चाई आपके घर वालों के सामने आ सकती है, जिसकी वजह से आपका वैवाहिक जीवन बिल्कुल खराब हो सकता है। इस बात का विशेष ध्यान प्यारे दोस्तों, इस दौरान आप अपने जीवन साथी की बातों को उनकी भा। प्यारे दोस्तों, आप सभी को जानकारी के लिए बता दें, आज का दिन लाभ वाला होगा और आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। आज आपको कार्य क्षेत्र या दफ्तर में नए कुछ नए अधिकार दिए जा सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आज कई रचनात्मक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी और आपको मान सम्मान मिलेगा। प्यारे दोस्तों, पुत्र अथवा पुत्री के विवाह का प्रसंग प्रबल हो सकता है और आपके घर में शुभ मंगल आयोजन हो सकता है। ग्रहों के शुभ प्रभाव से आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी। शुक्र सांसारिक सुख भोगों का प्रतिनिधि है और उसके अनुकूल होने से आपकी सुख सुविधाएं बढ़ेंगी व लाभ होगा। प्यारे दोस्तों, आवश्यक सामान की खरीदारी में शाम तक का समय व्यतीत होगा। प्यारे दोस्तों, इस समय में घर परिवार के बुजुर्गों से प्रेम करें, वृद्ध जनों से बहसबाजी में ना उलझे। प्यारे दोस्तों, उनकी राय भी सुन लें, उपयोगी सिद्ध होगी, आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। प्यारे दोस्तों, सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और आपके रुके कार्य संपन्न होंगे।
व्यापार के भागीदारों के लिए आज का दिन शुभ है और आपकी धन से जुड़ी योजनाओं में वृद्धि होगी। पत्नी पक्ष से भी पूर्ण सहयोग मिलेगा। आप जो उधार देंगे उसकी भरपाई हो जाएगी। सावधान रहे प्यारे दोस्तों, आपको उत्तम संपत्ति की प्राप्ति होगी। प्यारे दोस्तों, आपको बहुत दिनों से रुके धन की प्राप्ति होगी। इस समय में प्यारे दोस्तों, नए संबंधों में स्थायित्व बनेगा। राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्र में भी अच्छी सफलता मिल सकती है। प्रयत्नशील रहे प्यारे दोस्तों, आपके परिवार के लोगों के साथ आपका दिन शुभ होगा। मानसिक तनाव और भ्रम के कारण दैनिक कार्यों में बाधा तथा आवागमन में अवरोध उत्पन्न होगा। आपकी धन से जुड़ी योजनाएं सफल होंगी। प्यारे दोस्तों, आप अपने निकटवर्ती व अन्य लोगों की भावनाओं को पहचानें और उनके अनुसार चलने का प्रयास करें तो आपको लाभ होगा। प्यारे दोस्तों, दूसरों की बात सुनने से आपको लाभ होगा। दुकान या कार्यालय में भी टीम वर्क के जरिए ही कोई काम कर करेंगे तो आपको लाभ होगा। प्यारे दोस्तों, किसी समस्या का हल निकालने में सफल होंगे। आज आपको फालतू समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। आपको विवाद और समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अपने आसपास खुशनुमा माहौल बनाने का प्रयास करें। कार्यालय में भी अकस्मात कोई नया परिवर्तन आपको आश्चर्य में डाल सकता है। महिला सहकर्मी और अधिकारी आपका सहयोग कर सकते हैं। आपकी मुलाकात किसी अनुभवी व्यक्ति से होगी और आपको लाभ होगा। अकस्मात अकल्पित उलटफेर में आपको लाभ मिल सकता है। इस दौरान नए कार्य में वैधानिक और तकनीकी पहलुओं पर विचार करें। कोई भी फैसला सोचकर करें। इस समय में घर के पुराने लटके हुए कार्यों को बना लेने का मौका भी मिलेगा। आज का दिन खुशियों से भरा रहेगा। इस समय प्यारे दोस्तों, इस समय में बिजनेस के सिलसिले में किसी की सलाह लेने की आवश्यकता पड़ी सकती है। दिन के दूसरे भाग में महिला मित्रों के साथ समय व्यतीत होगा। यह समय मामला कार्य क्षेत्र का हो या घर का, आप अपने सभी उत्तरदायित्वों को सफलतापूर्वक निभा लेंगे। इस समय आपके धन में वृद्धि होगी। आपका दिन मिला-जुला बीतेगा। आप अपनी पुरानी देनदारियों से मुक्त हो सकते हैं। यह समय कार्य क्षेत्र में भी आपके सुझावों का स्वागत होगा। कुछ आवश्यक घरेलू सामान की खरीदारी करनी पड़ डैच सकती है। इस दौरान अपनी जेब का खास ख्याल रखें। सायकाल का समय घर वालों के साथ व्यतीत करें। आपकी सुविधाओं में वृद्धि होगी। इस समय आपकी धन से जुड़ी योजनाएं सफल होंगी। मांगलिक समारोह में शामिल होने का अवसर मिलेगा। कोई पुराना मित्र या रिश्तेदार अचानक आपके सामने आकर खाड़ी डी डिहा हो सकता है। प्यारे दोस्तों, यह जो सामूह यदि कोई आपसे उधार मांगे तो कदापि ना दे। धन के मामले में किसी पर भरोसा ना करें और ना किसी से लेन देन ना करें।
राजनीति के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। इस समय सक्रिय राजनीति में भाग लेने का योग बन रहा है। प्रतिद्वंदी आपके पीछे रह जाएंगे। दिन के उत्तरार्ध में शुभ व्यय कीर्ति में वृद्धि होगी और आपके लिए लाभ के योग बन रहे हैं। पुण्य कार्यों पर भी व्यय हो सकता है। आपकी सुख समृद्धि में वृद्धि होगी, आपकी योजनाएं सफल होंगी। प्यारे दोस्तों, यह समय आपके घर में उत्तम संपत्ति प्राप्त होगी। इस समय खोया हुआ धन या रुका हुआ पैसा मिल जाएगा। मंत्रणा शक्ति के बल पर किसी कठिन समस्या का समाधान भी हो जाएगा। यह जो समय आपकी योजनाएं सफल होंगी, आपके धन में वृद्धि होगी। शुरुआत में करियर में परिस्थिति अनुकूल रहेंगी, लाभ की संभावना है, आमदनी में वृद्धि होगी, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, किसी के सहयोग से बड़ा लाभ होगा, प्रतिद्वंदिता से उलझन होगी, जरूरतमंदों की मदद करके सुख प्राप्त होगा, व्यापार में नए मौके दिखाई देंगे, किसी पुराने विवाद से राहत मिलेगी, पर नए विवाद का सूत्रपात होगा। मित्रों के साथ संबंधों में नई ताज आएगी, किसी बुजुर्ग व्यक्ति के अनुभव से संबल मिलेगा। इस समय में कोई साहसिक काम आपके लिए अवसर बनकर आएगा। जिन लोगों को हृदय रोग संबंधी है उनकी परेशानी बढ़ सकती है। जीवन साथी की सेहत को लेकर भी चिंता होगी। विपरीत लिंगी व्यक्ति के सहयोग साथ से लाभ मिलेगा और आपके गुणों और कार्य कुशलता को सराहना मिलेगी। आर्थिक लाभ प्राप्त होगा। प्यारे दोस्तों, इस समय में विपरीत परिस्थितियों पर अपनी आंतरिक क्षमता से विजय मिलेगी। सलाह है कि सोच समझकर हर फैसला ले। जल्दबाजी में लिए गए निर्णय से नुकसान हो सकता है। अल्पकालिक निवेश में लाभ होगा। मित्रों से अनावश्यक तनाव दृष्टिगोचर हो रहा है। दाम्पत्य जीवन में खींचतान रहेगी। आपके लिए सलाह है कि नकारात्मक सोच को हावी ना होने दें कि नुकसान आपका ही होगा। प्यारे दोस्तों, इसके साथ जानकारी के लिए बता दें, किसी विचार से विरोधी भी आपके मुरीद बन जाएंगे। यह कालखंड आपके प्रभाव में वृद्धि करेगा, आपके स्वास्थ्य को भी प्रभावित करेगा। आरंभ स्वास्थ्य कुछ नरम रहेगा, लेकिन बाद में स्थिति बेहतर होगी। संपर्कों से लाभ होगा, आपको खूब लाभ मिलने वाला है। मेहनत के साथ धैर्य का भी आपको लाभ मिलेगा। निवेश के मामले में अल्पकालिक निवेश फायदेमंद, यह समय आपके लिए लाभदायक रहेगा। निवेश से अच्छा लाभ होगा और आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। नौकरी पेशा जातकों को आज किसी दूसरी कंप से अच्छा ऑफर मिल सकता है, जिसकी वजह से मन प्रसन्न रहेगा। कारोबारियों के लिए आज अच्छे लाभ के योग बन रहे हैं, जिससे धन समृद्धि के शुभ संयोग बनेंगे। आज आपकी मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी। जहां से लाभ की उम्मीद ना हो, वहां से भी आपको कुछ ना कुछ लाभ जरूर मिलेगा।
शेयर सट्टा आदि में पैसा निवेश करने से शीघ्र लाभ होगा। पारिवारिक और वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा और शाम के समय परिवार के सदस्यों के लिए कुछ गिफ्ट भी खरीद सकते हैं। आर्थिक मामलों को लेकर ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। किसी पुराने निवेश से अच्छा रिटर्न मिल सकता है। किसी के उकसावे में आकर कोई भी गलत फैसला लेने से बेहतर है कि आप चुपचाप बैठे रहे, अन्यथा धन हानि हो सकती है। आपकी मानसिक स्थिति हर पल बदलती रहेगी, उसी के अनुरूप से आपके कार्य भी होंगे। कारोबारी लोग नई योजनाओं के लिए जोड़ तोड़ करेंगे, लेकिन सफलता संदिग्ध रहेगी। सरकारी कामकाज में समय बर्बाद होगा, स्वास्थ्य ठीक रहेगा। शाम का समय प्यारे दोस्तों के साथ मौज मस्ती में बीतेगा। दिन के शुरुआती हिस्से में आप कुछ महत्वपूर्ण लोगों से मिलने की योजना बनाएंगे, लेकिन यह उतना फायदेमंद नहीं होगा जितना आपने सोचा था। आज कामकाज में मुनाफा तो होगा, लेकिन सिर्फ अनजान लोगों के जरिए कामकाज में वृद्धि होने से आय के नए स्रोत बनेंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। परिवार में किसी की इच्छा करने के लिए आपको धन खर्च करना पड़ेगा। शाम को आपको अप्रत्याशित लाभ या उपहार मिलेगा। युवा जातक अपनी कलात्मक वाणी से सबको आकर्षित कर सकते हैं। आपको अपने परिवार और अपने कुटुंब की ओर से कोई शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है, जिससे आपका मन बहुत अधिक प्रसन्न होगा। स्वास्थ्य की बात करें तो आपको किसी प्रकार की एलर्जी या फिर सांस लेने की परेशानी है तो आप किसी अच्छे से डॉक्टर को दिखाकर अपना इलाज कराएं, नहीं तो आप किसी परेशानी में फंस सकते हैं। आपकी तबीयत और अधिक खराब भी हो सकती है। सर्दी पोल्यूशन के कारण आपको सांस लेने में दिक्कतें हो सकती हैं। आप घर से बाहर मास्क लगाकर निकले। दिक्कत बढ़ने पर डॉक्टर से संपर्क अवश्य करें। पुराने दिनों का कोई याद करें। वर्तमान समय में जो परेशानी है वह पुराने समय की ही then है। प्यारे दोस्तों, इस समय में आप जो भी काम करेंगे वे सफलतापूर्वक पूरे होंगे। नौकरी पेशा लोग काम के बोझ से परेशान रहेंगे, फिर भी लगन से काम समय पर पूरा कर लेंगे। आज कारोबार में अच्छी वृद्धि होगी, जिससे आपकी बनाई गई योजनाएं सफल भी होंगी। खर्चे आज कम होंगे और धन की बचत भी कर पाएंगे। पारिवारिक माहौल सामान्य रहेगा और घर की जरूरतों को पूरा कर पाएंगे। जीवन साथी के साथ आपके संबंध अच्छे रहेंगे और बच्चों के भविष्य को लेकर कुछ योजनाएं भी बनाएंगे। पिता की सेहत की वजह से परेशान रहेंगे और आपका कुछ धन भी ख हो सकता है। सायंकाल का समय देव दर्शन का लाभ लेंगे। आपके प्रभाव और प्रताप में वृद्धि होगी और कारोबार में आपको अच्छी सफलता मिलने की संभावना बनती दिख रही है। नौकरी की तलाश में इधर उधर भटक रहे लोगों को कोई शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है।
आपको अपनी ऊर्जा को अच्छे कामों में लगाना होगा। आप शीघ्रता और भावुकता में आप कोई निर्णय लेने से बचे नहीं तो समस्या हो सकती है। आपको किसी पुरानी गलती से सबक लेना हो होगा। साझेदारी में यदि आपने किसी काम को किया था तो उससे आपका कोई नुकसान होने की संभावना बनती दिख रही है। आपका यह समय आपके लिए सावधानी और सतर्कता बरतने के लिए रहेगा। सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों के मान सम्मान में वृद्धि होगी, जिससे उनकी पद प्रतिष्ठा भी बढ़ती दिख रही है। प्रेम जीवन जी रहे लोग उत्साहित रहेंगे और वह साथी को कहीं लॉन्ग ड्राइव पर लेकर जाने की योजना बना सकते हैं। परिवार में यदि कोई कलह लंबे समय से पैर सारे हुए थे तो वह दूर होती दिख रही है। विद्यार्थियों को पढ़ाई के साथ साथ किसी अन्य काम के प्रति भी रुचि जागृत हो सकती है, जिसमें उन्हें परिवार के सदस्यों का पूरा साथ मिलेगा। ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से आप बहुत ही तोल मोल कर बोले, अन्यथा कोई छोटी सी बात बड़े विवाद का रूप ले सकती है। तो दोस्तों, इसी के साथ अब आप सभी को बताते हैं वह कौन सा असली गद्दार है जो पीठ पीछे आपको जान से खत्म करने का सोचता है, उसका नाम आखिर क्या है। उससे पहले दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम आपसे बदली दिन रात मेहनत करते हैं, इसके बदले आपसे कुछ भी नहीं चाहते हैं। बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इतना विनती है। बता दें कि इस व्यक्ति का नाम आर एस और एम अक्षर से शुरू होता है। यदि आप सभी के जीवन में यह तीन नाम वाले लोग रहते हैं तो आप इसे जल्दी ही दूरी बना लें।